Friends welcome to our JEE Multiverse channel आज हम सम की कंसेप्ट्स वाली सीरीज़ में सीएम फ्रेम पढ़ने जा रहे हैं। ये सीएम फ्रेम बड़ी काम की चीज़ है क्योंकि इससे हम कई क्वेश्चंस जो नॉर्मल एल्गोरिदम से होते हैं, उससे बहुत कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं सीएम फ्रेम की मेथड से। <clears throat> तो आइए देखते हैं सीएम फ्रेम में क्या है। तो सबसे पहले तो अगर मान लो ऐसे दो ब्लॉक्स दे रखे हो, देखो ऐसे दो ब्लॉक्स है, एक का मास m1 है, दूसरे का मास m2 है। ये m1 की वेलोसिटी u1 इस तरफ़ है, इसकी वेलोसिटी u2 इस तरफ़ है तो इधर से VCM जो होगा, वो क्या होगा? M1 u1 plus M2 u2 upon M1 plus M2 ठीक है UCM बोल देते हैं इसको। अगर हम मान लो CM यहीं कहीं पे, अब मान लो अब हम CM frame में चले जाते हैं, in CM frame in CM frame देखो, ये M1 की वेलोसिटी क्या हो जाएगी? ये M2 है, ये M1 है तो M1 की वेलोसिटी क्या होगी? U1 minus UCM अरे क्योंकि UC CM जो है इस तरफ़ UCM से जा रहा है तो अगर इसको मिटा दो तो इसमें भी UCM की कमी आ जाएगी ना CM frame में। तो इस तरफ़ UC U1 minus UCM हो जाएगा। ये इसको हटाओ, थोड़ा बड़ा बन गया, छोटे बनाते रुको। ये M1 है, ये M2 है। अब हम CM frame पे बैठ गए, ये मान लो सेंटर ऑफ़ मास है तो हम इस पे बैठ गए, इसको फ्रेम बना लिया सेंटर ऑफ़ मास को। तो ये अब M1 की वेलोसिटी क्या होगी? U1 minus U C M C M frame में, और M2 की वेलोसिटी हो जाएगी U2 minus U C M okay तो U2 minus U C M तो देखो अगर हम अरे M1 U1 minus U C M और इसकी U2 minus U C M और अभी हम CM frame में, तो अगर हम इसकी काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहिए अब सिस्टम की CM frame में, तो वो क्या होगी? अगर हम काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहे CM frame में तो वो क्या होगी, तो वो देखते हैं। देखो अब काइनेटिक एनर्जी निकालें तो half M one U one minus U C M का whole square plus half M two, रुको, half M one U one minus U C M का whole square plus half M two U two minus U C M का होल स्क्वायर। यही होगी काइनेटिक एनर्जी सिस्टम की सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में, यही सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में इसकी काइनेटिक एनर्जी होगी। अब यूसीएम की वैल्यू हम अगर हम इसे पुट कर दें और बाद में सिंप्लीफाई करें, देखो वैसे हम पुट करके सिंप्लीफाई करें तो बहुत लंबा जाएगा, तो मैं सीधा रिजल्ट बता रहा हूँ। जो बाद में फाइनल रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, हाफ म्यू वी रिलेटिव का स्क्वायर। देखो अब ये क्या लिख दिया मैंने, देखो म्यू क्या होता है, ये म्यू है, म्यू क्या होगा इसमें M one M two by M one plus M two, और जो वी रिलेटिव होगा वो दोनों की रिलेटिव वेलोसिटी यानी कि U two minus U one, V relative जो है U two minus U one है, ये हर एक फ्रेम में सेम ही रहेगा। अगर हम सेंटर ऑफ मास फ्रेम में भी रिलेटिव वेलोसिटी निकाले तो क्या आएगा, U two minus U C M Minus U one minus U C M यानी कि U two minus U one U C M U C M तो खत्म हो गया ना। और अगर हम ग्राउंड फ्रेम में देखें तो भी वी रिलेटिव तो directly U two minus U one आएगा। तो जो रिलेटिव वेलोसिटी है वो फ्रेम इंडिपेंडेंट होगी। तो हम ग्राउंड फ्रेम में भी रिलेटिव वेलोसिटी लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। हाँ तो अब अगर हम देखो, इसको अगर हम ऐसे ना लिख कर डायरेक्टली म्यू और वी को हटा के जो वैल्यूज थी उनकी वो सब्सटीट्यूट कर दे तो kinetic energy C M frame इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं टिल्डा कहते हैं इसको के टिल्डा खैर, जो हमारा काइनेटिक एनर्जी होगा, वो क्या आएगा? Half M one M two by M one plus M two into U U one U two minus U one या फिर U one minus U two जो भी लो, फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि स्क्वायर ही है। तो half M one M two upon M one plus M two into U two minus U one का होल स्क्वायर ठीक है तो ये काइनेटिक एनर्जी होगी हमारी। और देखो, अब क्या होगा? हाँ अब हम पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो पोटेंशियल एनर्जी हर एक फ्रेम में कांस्टेंट रहती है, वो फ्रेम डिपेंडेंट नहीं होती। जैसे मान लो अगर इन दोनों के बीच में स्प्रिंग हो तो इसमें एक्स इलोंगेशन हो तो पोटेंशियल एनर्जी हाफ़ के ए के एक्स स्क्वायर होगी। और सी एम फ्रेम में भी वही पोटेंशियल एनर्जी होगी, क्योंकि इलोंगेशन थोड़ी फ्रेम पे डिपेंड करेगा। तो कोई भी टाइप की पोटेंशियल एनर्जी हो, वो फ्रेम डिपेंडेंट नहीं होगी, फ्रेम इंडिपेंडेंट ही होगी। और ये kinetic energy C M frame की ही रही और ग्राउंड फ्रेम में वो है half M one U one square plus half M two U two square. तो अब ये सी एम फ्रेम से देखो क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो सकता है। तो एक क्वेश्चन करते हैं। तो देखो ये एक इलस्ट्रेशन है सिंपल सा है। इसमें क्या है, ये दो ब्लॉक दे रखे टू एम का, इसको ए बोल दो और एम का उसको बी बोल दो। और इनके बीच में एक स्प्रिंग लगा है जो इनिशियली रिलैक्स स्टेट में है और उसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है। और हमने बी को you velocity दे दी है, ये सब ग्राउंड फ्रेम में है सब कुछ। और हमें पूछा है कि इलोंग मतलब स्प्रिंग में मैक्सिमम इलोंगेशन क्या होगा। तो देखो अगर इसके दो मेथड, एक तो हम ग्राउंड फ्रेम में भी सॉल्व कर सकते हैं और बाकी सी एम फ्रेम तो है। तो सबसे पहले हम ग्राउंड फ्रेम में करता हूँ और देखो उसमें कितना लंबा जाएगा और सी एम फ्रेम में कितनी आसानी से सॉल्व हो सकता है। तो पहले हम करेंगे ग्राउंड फ्रेम में। तो देखो मैक्सिमम इलोंगेशन फाइंड करना है, ठीक है। तो ये ग्राउंड फ्रेम में सबसे पहले हम सॉल्व करते हैं। तो method one in ground frame. तो देखो अब ये यू से जा रहा है तो थोड़ी देखो यू से जाएगा तो स्प्रिंग थोड़ी इलोंगेट होगी। अगर स्प्रिंग इलोंगेट होगी होगी तो स्प्रिंग फोर्स लगेगा, तो इसको भी एक वेलोसिटी मिलेगी। तो अगर हम थोड़ी देर के बाद की सिचुएशन को देखें तो इधर क्या होगा, एक स्प्रिंग तो है ही और ये मास एम है, और मान लो कुछ एल नॉट प्लस एक्स हो गया, इसकी लेंथ इलोंगेट हो गई है। अब इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं we one है, इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं we to है। तो देखो ये थो, थोड़ी देर तक ऐसा बढ़ता रहेगा क्योंकि यू यू कम होगा, यू कम होगा और ये we one, देखो ये we one कम हो गया क्योंकि फोर्स इस तरफ लग रहा है, we to बढ़ेगा क्योंकि फोर्स इस तरफ लग रहा है।
तो एक पॉइंट आएगा जिस वक्त v1 और v2 बराबर हो जाएँगे। तो वही स्टेट होगा जब मैक्सिमम इलोंगेशन होगा स्प्रिंग में। अब कैसे? तो वही देखते हैं। देखो स्प्रिंग अब स्प्रिंग की लेंथ के बढ़ने का रेट इसको मान लो एल है। तो D L by D T यानी कि rate of change of length in spring यानी कि स्प्रिंग के कितने मतलब पर सेकेंड कितनी लेंथ बढ़ रही है, वो क्या होगा? उसको हम D L by D T बोल सकते हैं सिंपल है rate of change of length है ये। ये क्या होगा? देखो V1 बढ़ा रहा है V1 बढ़ाने का काम कर रहा है V2 घटाने का काम कर रहा है। जिसको हम ऐसा ही लिख सकते हैं V1 minus we देखो D L by D T क्या होगा? V1 minus we हो जाएगा। अब अगर हमें L को मैक्सिमम करना है तो D L by D T क्या होगा? ज़ीरो होगा। मिनिमम मैक्सिमम कंसेप्ट है ये। अगर आपको पता ना हो तो मैं जल्द ही हमारे बेसिक मैथ्स वाले चैप्टर में कवर करवा दूँगा ये मिनिमम मैक्सिमम अभी हम डिफरेंशिएशन खत्म ही हुआ है जस्ट ऑलमोस्ट बाद में मिनिमम मैक्सिमा कर देंगे। तो अगर हम इसमें देखें तो D L by D T zero हो जाएगा तो V one minus V two equal to zero इधर से ये V one minus V two है, ठीक? तो इधर से we one बराबर we to आ गया। तो जब दोनों की सेम वेलोसिटी होगी, तभी मैक्सिमम इलोंगेशन वाला स्टेट होगा। उसके बाद क्या होगा? देखो, मान लो वन में फाइनली अब फाइनल स्टेट बनाते हैं मैक्सिमम इलोंगेशन वाला स्टेट बनाते हैं वी हो गई वी हो गई। अब इसके जस्ट बाद क्या होगा? ये वेलोसिटी कम होगी, ये कम होगी, ये बढ़ेगी, ये कम होगी, ये बढ़ेगी। यानी कि जो स्प्रिंग की लेंथ है वो कम होगी, क्योंकि ये घट, ये जो वेलोसिटी है, ये वाला जो टू एम वाला वो घटा रहा है और ये एम वाला बढ़ा रहा है। अब बढ़ाने का रेट कम हो गया घटाने के रेट से, यानी कि स्प्रिंग की लेंथ कम होने लग जाएगी। तो ये अगर हम मैक्सिमम इलोंगे इसलिए उस वक्त में मैक्सिमम इलोंगेशन होगा। तो अगर हम अब देखें तो फाइनल वेलोसिटी मान लो कुछ वी हो जाती है दोनों की, ये टू एम है, ये अपना एम है, और मान लो दोनों की फाइनल वेलोसिटी हो गई वी और we spring constant की है और अभी लेंथ एल है मान लो x maximum x naught maximum elongation है, ये दोनों की वेलोसिटी we है। अब देखो क्या इसमें कोई एक्सटर्नल फोर्स है, देखो के एक्स के एक्स है वो तो इंटरनल हो गया, कट खत्म हो जाएगा, के एक्स का तो कोई काम नहीं रहा और कोई एक्सटर्नल फोर्स भी हम अप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो क्या हम इसमें मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं? जी बिल्कुल लगा सकते हैं। तो लगा दो momentum conservation, initial momentum equal to final momentum. अभी हम हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में देख रहे हैं, वर्टिकल की तो बात करने का कोई मतलब नहीं है। तो देखो, ये देखो इनिशियल मोमेंटम क्या है, बी का मोमेंटम, बी का मोमेंटम इनिशियल प्लस ए का मोमेंटम इनिशियल, बी का मोमेंटम इनिशियल प्लस ए का momentum initial equal to B का मोमेंटम फाइनल प्लस ए का मोमेंटम फाइनल। देखो ऐसा ही होगा, हम सिस्टम का मोमेंटम देख रहे हैं।
तो बी का मोमेंटम इनिशियल क्या है? एम यू है एम यू है, और ए का तो ज़ीरो है क्योंकि ए की वेलोसिटी ज़ीरो है। फाइनल वेलोसिटी क्या होगा? देखो बी का टू एम इंटू we हो जाएगा। नहीं सॉरी बी तो ये है तो बी का एम इंटू we हो जाएगा, और ए का final momentum two m into v तो इधर से m u equal to three m v आ गया तो v equal to u by three तो दोनों की final velocity u by three होगी। तो दोनों की अब मैं you by three लिख देता हूँ इधर सीधा। दोनों की फाइनल वेलोसिटी क्या हो गई? You by three अब देखो, अब हम क्या कर रहे हैं? अब अब एक्स मान लो इलोंगेशन एक्स नॉट है, जो मैक्सिमम इलोंगेशन है। एक्स नॉट मैक्सिमम इलोंगेशन है। तो अब इलोंगेशन कैसे निकाले? निकाले। अब देखो कि इसमें कोई एक्सटर्नल वर्क डन भी नहीं है। जब कोई एक्सटर्नल वर्क डन नहीं है तो एनर्जी तो कंजर्व ही रहेगी। एनर्जी कंजर्व है तो एनर्जी कंजर्वेशन लगा देते सीधा तो सॉल्व हो जाएगा। तो देखो दो, अब देखो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कंजर्वेशन क्या होगा? Initial kinetic energy plus initial potential energy equal to final kinetic energy plus final potential energy ऐसा ही होगा। तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या है? K of B kinetic energy of B plus kinetic energy of A तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ़ बी क्या है? हाफ़ एम वी स्क्वायर और ए का ज़ीरो है। तो मैं वो नहीं लिख रहा। हाफ़ एम यूज़ कर we square नहीं। और पोटेंशियल एनर्जी अब पोटेंशियल एनर्जी इसमें कौन सा फॉर्म होगा? सिर्फ़ स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी होगी, क्योंकि स्प्रिंग है और कोई ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी तो कांस्टेंट है, क्योंकि ये तो ग्राउंड पे ही है। तो हम सिर्फ़ स्प्रिंग पोटेंशियल एनर्जी देखेंगे। इनिशियल इलोंगेशन ज़ीरो है, यानी कि इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी भी ज़ीरो हो जाएगी। अब फाइनल काइनेटिक एनर्जी देखे तो देखो टू एम ए के पास भी काइनेटिक एनर्जी बी के पास भी काइनेटिक एनर्जी तो दोनों का सम लिख देंगे तो दोनों की लिख देंगे तो half into two m into v by u by three का स्क्वायर ये ए का लिखा। अब बी का लिखते तो half into m into u by three का स्क्वायर और अब पोटेंशियल एनर्जी अब इलोंगेशन कितना एक्स नॉट है मैक्सिमम इलोंगेशन तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी? हाफ़ के एक्स नॉट एक्स नॉट का स्क्वायर तो हाफ़ के एक्स नॉट का स्क्वायर देखो, समझ में आया हमने क्या लिख दिया? एनर्जी कंजर्वेशन लिख दिया initial kinetic energy plus final initial potential energy equal to final kinetic energy plus final potential energy बाद में सब वैल्यूज़ लिख दी। तो इधर से देखो यू हमें गिवन है you given है तो वेरिएबल कितने हैं? एक्स नॉट और इक्वेशन भी एक ही है तो इधर से सीधा हमारे पास एक्स नॉट निकल जाएगा एक्स नॉट यहाँ से हम निकाल सकते हैं। एक्स नॉट अगर हम निकाल ले, चलो निकाल ही लेते हैं तो देखो ये हाफ़ एम यू स्क्वायर है। अब देखो ये इसमें से you by three का स्क्वायर और वन बाई टू तो कॉमन आ जाएगा। देखो वन बाई टू तो वैसे भी कैंसिल हो जाएगा तो वन बाई टू लिखते ही नहीं है। देखो m u square equal to अब इधर से u by three whole square common आ गया और two three m two m plus m यानी कि थ्री एम तो three m into u by three का स्क्वायर यानी कि three m into u square by nine यानी कि m u square by three तो डायरेक्टली मैं m u square by three plus k x naught का स्क्वायर तब इसको इस तरफ़ ले जाए तो two m u square by three equal to k x naught का स्क्वायर तो देखो इधर से हमें एक्स नॉट दिख गया क्या? देखो एक्स नॉट आ गया हमारे पास सीधा सीधा। Two m u square by three k का अंडर रूट तो देखो, ये ग्राउंड फ्रेम की मेथड कितनी लंबी गई। अगर हम इसको सी एम फ्रेम में सॉल्व करें तो बहुत सिंपली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है? बहुत सिंपली सॉल्व हो जाएगा। देखो under two M U square by three K तो यू को बाहर लेके U under root two M by three K ये आंसर याद रखना है, ठीक है? अब हम सी एम फ्रेम में चेक करते हैं क्या यही आंसर आ रहा है। तो अब दूसरी मेथड ठीक है? मेथड टू लाते हैं हम। देखो मेथड टू में हम सॉल्व करते हैं। देखो मेथड टू क्या है? इन सी एम फ्रेम तो सबसे पहले तो हम V U centre of mass की वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो you C M क्या होगा? M U plus zero by three M यानी कि you by three अब हम सी एम फ्रेम में बैठ गए हैं तो देखो, एक ही वेलोसिटी देखो you C M दोनों को इस तरफ़ मिल जाएगा कि you C M का कंपोनेंट क्योंकि अब हम सी एम में बैठ गए हैं सी एम फ्रेम में। इसका यू तो इधर है और इधर you by three भी है। You C M है you by three मतलब you by three लेकिन अभी you C M लिख दे। और मान लो सेंटर ऑफ़ मास इधर कहीं पे है। टू एम से नज़दीक होगा क्योंकि ऑब्वियस है, जिस जिस तरफ़ भारी मास तो उस तरफ़ ज़्यादा होगा डेविएटेड सेंटर ऑफ़ मास तो देखो, अब you C M की वैल्यू रख दे तो देखो टू एम की वेलोसिटी क्या होगी? इधर you by three और देखो एम की क्या वेलोसिटी होगी? U minus U by U U minus U C M यानी कि U minus U by three यानी कि टू you by three वो भी राइट डायरेक्शन में। तो यानी कि इसकी वेलोसिटी हो गई टू you by three अब देखो, इसका मोमेंटम निकालो, इस इस सिस्टम का मोमेंटम निकालो। देखो लेफ़्ट में नहीं सॉरी राइट में m into two U by three और लेफ़्ट में two m into U by three तो अगर हम नेट निकाले तो m into two U by three minus two m into U by three यानी कि ज़ीरो हो गया। तो यानी कि हम सही कर रहे हैं मोमेंटम जो होगा सिस्टम का वो सेंटर ऑफ़ मास में ज़ीरो ही होगा। क्यों ज़ीरो होगा? देखो, वो दिखाता हूँ मैं। देखो, इसका लॉजिक है। देखो, हमने क्या पढ़ा है कि जो सिस्टम का मोमेंटम होता है पी सिस्टम वो क्या होता है? M V M U C M होता है एम वी सी एम ठीक है M into centre of mass की वेलोसिटी अब हम सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में बैठ गए। तो अगर हम सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में बैठ गए तो सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में सेंटर ऑफ़ मास की खुद की वेलोसिटी तो ज़ीरो ही हो गई ना। अगर हम सेंटर ऑफ़ मास फ्रेम में बैठे, अगर हमने सेंटर ऑफ़ मास को फ्रेम बना लिया है तो सेंटर ऑफ़ मास की खुद की वेलोसिटी तो ज़ीरो ही मानेगा ना, तभी तो ये सब हमने काम किया, दोनों की वेलोसिटी निकाली। तो अब सेंटर ऑफ़ मास की वेलोसिटी तो ज़ीरो हो गई तो एम you C M भी ज़ीरो हो गया। तो ये चीज़ तो ज़ीरो हो गई ना, ये चीज़ ज़ीरो हो गई। अब you C M इधर you by three मत रख देना, क्योंकि वो ग्राउंड फ्रेम में था, अब ये अभी हम सी एम फ्रेम में है। अब सी एम फ्रेम में सेंटर ऑफ़ मास की खुद की वेलोसिटी तो ज़ीरो हो गई तो पी सिस्टम जो होगा सिस्टम का मोमेंटम ज़ीरो आ गया। सिस्टम का मोमेंटम ज़ीरो हो गया। देखो वैसे भी फोर्स का फोर्स सिस्टम का फोर्स भी नेट फोर्स भी ज़ीरो हो गया। क्यों? क्योंकि वही लॉजिक है एम एस सी एम होगा। Net force on system net external force on system जो है, देखो इंटरनल फोर्स तो खत्म हो जाएँगे तो एक्सटर्नल फोर्स बचा, वो एम एस सी एम है। अब सेंटर ऑफ़ मास के फ्रेम में सेंटर ऑफ़ मास का एक्सेलरेशन भी खुद का ज़ीरो ही होगा।
तो ये सिस्टम का फोर्स, नेट फोर्स भी सिस्टम पे ज़ीरो हो जाएगा सीएम फ्रेम में। तो ये लॉजिक है। तो अगर हमको चेक करना हो कि अगर हम सही कर रहे हैं, देखो हम सीएम फ्रेम में जाए बाद में वेलोसिटीज हमने निकाली, बाद में हम चेक भी कर सकते हैं। अगर सिस्टम का मोमेंटम ज़ीरो ना आए तो हम कुछ गलती कर रहे हैं कैलकुलेशन में, ठीक है। तो अभी हमने कोई गलती नहीं क्योंकि सिस्टम का मोमेंटम ज़ीरो आ गया। हाँ, अब देखो थोड़ी देर के अब क्या होगा, इसको मैं यहाँ पे बनाता हूँ, ये टू एम है, ये एम है। सबसे पहले तो मोशन क्या चल रहा है इसमें वो देखते हैं। देखो टू एम एम इस तरफ टू we by three से जा रहा है, टू एम इस तरफ you by three से जा रहा है। तो देखो ये दोनों, ये थोड़ा आगे जाके कहीं पे रुक जाएगा और बाद में स्प्रिंग इलोंगेटेड है तो वापिस आएगा और वापिस यहाँ पे आएगा, बाद में फिर और आगे जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो नहीं होगी, बाद में वापिस यहाँ पे रुकेगा और वापिस रिटर्न करेगा। तो देखो ये ऑसिलेशंस दिख रहे हैं हमें, ये ऑसिलेटरी मोशन है। और अब देखो इसमें स्प्रिंग फोर्स जो होता है वो के एक्स होता है, तो एक्स पे डिपेंडेंट है, ये जो फोर्स है वो एक्स पे डिपेंडेंट है। तो ये एस एच एम जैसा दिख रहा है और एस एच एम ही होगा। तो ये जो ब्लॉक्स का मोशन है वो एस एच एम होगा। सी एम फ्रेम में ब्लॉक्स का मोशन जो है वो एस एच एम होगा। हाँ, अब चलो टाइम पीरियड निकालते हैं। तो फिर टाइम पीरियड क्या होगा, टाइम पीरियड क्या होगा, तो देखो मान लेते हैं ये टू एम इधर कुछ एक्स वन ए वन मान लेते हैं एम्पलीट्यूड ए से ऑसिलेट कर रहा है, ए वन डिस्टेंस चल के रुक गया, तो क्या उसी वक्त एम, एम मास भी रुक जाएगा क्या? जी बिल्कुल रुक जाएगा। अब क्यों रुकेगा? इसका मान लो एम्पलीट्यूड ए टू है, तो एम मास क्यों रुक गया, क्यों रुक गया एम मास? क्योंकि अगर एम मास नहीं रुकता, उसके पास कुछ वेलोसिटी होती तो सिस्टम का मोमेंटम क्या ज़ीरो हो जाता? नहीं होता, क्योंकि सिस्टम का मोमेंटम तो ज़ीरो ही है और इसमें कोई एक्सटर्नल फोर्स भी नहीं है, तो मोमेंटम तो कंजर्व ही रहने वाला है। तो अगर सिस्टम का मोमेंटम ज़ीरो रखना है हमें तो दोनों को साथ में ही रुकना पड़ेगा। तो देखो इसको यहाँ से यहाँ मीन से एक्सट्रीम आने में कितना टाइम, मान लो टाइम पीरियड टी होता है, इसका टी वन टाइम पीरियड है, इसका T T two time period है, तो इसको यहाँ से यहाँ आने में कितना टाइम लगा? टी वन बाय फोर। अरे ये तो एस एच एम की बात है ना। अगर देखो ये मीन से एक्सट्रीम जाने में टी वन बाय फोर का टाइम लग रहा है, टाइम पीरियड का वन फोर्थ टाइम लगेगा। और इस तरह सिमिलरली इधर भी यहाँ से यहाँ जाने में टी टू बाय फोर का टाइम लगा। और ये दोनों साथ में रुके तो दोनों ने जितना ए वन और ए टू डिस्टेंस कवर किया साथ में कवर किया है, तो T one by four equal to T two by four है। तो इधर से टी वन और टी टू बराबर आ गए, तो दोनों का सेम टाइम पीरियड होगा। अब दोनों का सेम टाइम पीरियड हो गया है तो हम किसी एक का ही निकाल लेते हैं टाइम पीरियड और बाद में दोनों का सेम ही टाइम पीरियड होगा। तो देखो अब इसको कैसे निकालें। हाँ ये जो क्वेश्चन है वो बाद में हम सॉल्व करते हैं, लेकिन पहले टाइम पीरियड निकाल लेते हैं तो अच्छा रहेगा। देखो अब हम किसका निकालें, चलो हम एम टू एम का ही निकाल लेते हैं। तो देखो टू एम, देखो टू एम जो है अपना, रुको। वो इधर एम्पलीट्यूड ए वन से ऑसिलेट हो रहा है, ये उसकी एक्सट्रीम पोजीशन है, ये मीन पोजीशन है, क्योंकि स्प्रिंग इलोंगेटेड नहीं है तो इक्विलिब्रियम में नेट फोर्स ज़ीरो है। तो यहाँ से यहाँ जाने में T one by four time लगा। अब देखो, ये एक सी एम को हम एक दीवार मान लेते हैं। देखो, हम सेंटर ऑफ़ मास है, उसको हम दीवार जैसा मान सकते हैं। उससे हम कोलिशन की भी एक फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं, लेकिन वो अभी हम नहीं कर रहे अभी हम सीएम को दीवार एज ए वॉल मान लेते हैं एज ए सीएम को। तो अगर हम सेंटर ऑफ़ मास को वॉल मान लेते तो इसको मैं देखो दो अलग अलग सिस्टम में ब्रेक कर देता हूँ। देखो, एक तो टू एम मास है इधर। हाँ अब देखो, ये अगर स्प्रिंग की लेंथ एल नॉट है तो ये डिस्टेंस क्या होगा? सिंपल है एल नॉट बाई थ्री होगा। एल नॉट बाई थ्री होगा, आप निकाल के देख सकते हो इसकी फॉर्मूला से तो वो एल नॉट बाई थ्री आएगा। लेकिन इसको सेंटर ऑफ़ मास को दीवार मानिए तो ये length L naught by three है। मान लो अब लेंथ बदल गई है तो स्प्रिंग कांस्टेंट भी बदल जाएगा। क्योंकि स्प्रिंग कांस्टेंट जो होता है वो लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये तो स्प्रिंग का कंसेप्ट है, अपना पढ़ा ही होगा। तो देखो, और ये two L naught by three ये के वन मान लो ये के टू है। ये के वन है, ये के टू है। अच्छा तो अगर हम के वन निकालें, देखो के जो होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होता है। प्रोपोर्शनल टू नहीं inversely proportional to natural length तो के वन बाय के जो के वन बाय के स्प्रिंग का पूरे का के वो पूरे स्प्रिंग का लेंथ एल नॉट बाय ये के वन वाली स्प्रिंग का length L naught by three हो जाएगा। देखो देखो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है तो K one inversely proportional to L naught by three और K inversely proportional to L naught तो सीधा हमने डिवाइड कर दिया दोनों को तो यही आएगा। इधर से ये थ्री आ गया तो के वन क्या आया? थ्री के सिमिलरली अगर हम के टू निकालेंगे तो थ्री के बाई टू आएगा, क्योंकि लेंथ डबल है। लेंथ डबल है लेंथ डबल है तो स्प्रिंग कांस्टेंट आधा हो जाएगा तो थ्री के by two three के बाई टू आया। अब देखो, हम सिर्फ़ टू एम का निकाल लेते हैं, अब टू एम का सिस्टम को अलग बना लो। ये सी एम है, ठीक है? देखो टू एम को इधर बना लो। तो देखो, चलो इसको अभी हम निकाल रहे हैं, इसको सॉल्व कर रहे हैं तो इसको हम एम वन और एम टू मान लेते हैं। तो हमारे पास जनरल फॉर्मूला आ जाएगी, ठीक है? अगर हम एम वन और एम टू मानते हैं तो जनरल फॉर्मूला आ जाएगी। तो अभी एल नॉट बाई थ्री नहीं रहेगा, ये क्या रहेगा? ये डिस्टेंस क्या रहेगा? टू एम एल नॉट नहीं sorry two M L naught क्या? एम वन एल नॉट ठीक है एम वन एल नॉट ये जो डिस्टेंस होगा वो M one L naught upon M one plus M two देखो एक मिनट चेक कर लो, क्या यही आएगा? देखो एम वन देखो, रुको, एक मिनट। देखो ये एम टू एल नॉट होगा, क्योंकि हमने एम टू इसको माना है एम वन इसको माना है। तो अगर हम इसको ओरिजिन मान ले टू एम को तो ये डिस्टेंस जो होगा वो एम एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर ही होगा, जो M M two L naught upon M one plus M two है। तो ये जो डिस्टेंस होगा वो M two L naught upon M one plus M two है।
M two L naught upon M one plus M. अब देखो टाइम पीरियड जो होगा वो two two pi under root M by K होता है, क्योंकि जो के एक्स होता है वो एम ओमेगा स्क्वायर एक्स होगा। तो इधर से ओमेगा की वैल्यू कुछ आएगी तो उससे time period two pi by omega कर देंगे तो टाइम पीरियड आता है two pi under root M by K. ये एस एच एम का एस एच एम से हमने निकाल लिया है। अब एम वन की वैल्यू रख देते हैं और के की वैल्यू भी रख दो इधर, तो M one by M two, M one by M two L naught. देखो नहीं रुको, अब इसमें के भी निकालना पड़ेगा, के भी निकालना पड़ेगा। तो देखो सेम लॉजिक से हम निकालते हैं K one by K equal to, अब इसकी नेचुरल लेंथ, इसकी नहीं के की natural length L naught by M two L naught into M one plus M two ऊपर चला जाएगा। तो के के वन जो आया वो M, M one plus M two into K by M two आया। तो इसको हम रख देते हैं तो इधर M one plus M two, देखो ये टाइम पीरियड जो है वो two pi under root M by K है, तो एम वन एम वन माना है, ठीक है। और के क्या है, M one plus M two, और नीचे एम टू है तो उसको मैं ऊपर ले लेता हूँ, two pi under root M by K. तो यही हुआ, और इधर के भी आ जाएगा क्योंकि इधर के भी है, नहीं के नीचे आएगा। तो देखो ध्यान से देखना इधर, ये क्या है M one M two upon M one plus M two क्या है, देखो ये म्यू दिख रहा है, हमें म्यू जैसा कुछ दिख रहा है, तो ये M one M two upon M one plus M two तो म्यू ही है। तो इधर मैं सीधा लिख देता हूँ two pi under root mu by K. और यही एम वन का भी टाइम पीरियड होगा, एम टू का भी सेम टाइम पीरियड होगा। तो टाइम पीरियड जो आएगा वो two pi under root mu by K आएगा। हाँ, तो अब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। टाइम पीरियड का बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको दिमाग में रखना है। तो इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन को अब देखो काइनेटिक एनर्जी वाली फॉर्मूला थी हाफ म्यू we relative square, उससे सॉल्व कर देते हैं। अब सीएम फ्रेम में काइनेटिक एनर्जी हम सीएम फ्रेम में ही लेंगे तो के इनिशियल टिल्डा, ठीक है, टिल्डा बोलते हैं इसको। हाँ रुको एक मिनट, जब मैक्सिमम इलोंगेशन होगा तब दोनों रुके हुए होंगे, दोनों रुके हुए होंगे। मान लो ये एल नॉट प्लस एक्स हो गया, अब दोनों रुके हुए हैं तो ये एल नॉट प्लस एक्स है, ये एम है। तब देखो वी यू रिलेटिव इनिशियल क्या था, इनिशियल रिलेटिव वेलोसिटी क्या थी टू, देखो U minus zero ground frame में या फिर सीएम फ्रेम में सेम ही रिलेटिव वेलोसिटी, तो ये यू रिलेटिव इनिशियल यू आ गया, V relative final, final relative velocity क्या होगी जीरो माइनस जीरो यानी कि जीरो। तो अब के इनिशियल टिल्डा जो होगा सेंटर ऑफ मास फ्रेम में half into M one two M one two M into M upon two M plus M, यानी कि two M square by three M, तो टू एम बाई थ्री, तो mu two M by three है इंटू यू का स्क्वायर, और final kinetic energy CM frame में तो जीरो हो जाएगी क्योंकि V U V relative zero है, तो के फाइनल वो ज़ीरो हो गया। अब U initial potential energy initial zero क्योंकि अभी स्प्रिंग रिलैक्स स्टेट में इनिशियली फाइनल मान लो हाफ़ के x naught square x naught बोल लो, ठीक है एक्स नॉट है। तो अब इधर से ही के initial plus U initial equal to K final plus U final U initial और के फाइनल तो ज़ीरो है तो इधर से साफ़ साफ़ आ जाएगा हमारे पास K initial tilde equal to U final अब देखो पोटेंशियल एनर्जी तो सी एम फ्रेम में सेम ही रहेगी, जैसे ग्राउंड फ्रेम में होगी तो half into two M by three into U का स्क्वायर एनर्जी कंजर्वेशन ठीक है, ये एनर्जी कंजर्वेशन है, ये क्या होगा? हाफ़ के एक्स नॉट का स्क्वायर तो तो इधर से भी एक्स नॉट देखो, वही जो हमने ग्राउंड फ्रेम में सॉल्व करके निकाला था, वैसा ही आ गया। हाँ इसमें हमने देखो, मैंने टाइम पीरियड निकाला इसलिए जल्दी हो गया, अगर हम बहुत देर लगी, अगर हम टाइम पीरियड नहीं निकालते तो बहुत सिंपली आ जाता। देखो, सीधा एनर्जी कंजर्वेशन लगा है, एक सेकंड में मतलब बहुत जल्दी हो गया। वो तो टाइम पीरियड निकालने में थोड़ा टाइम चला गया, वरना कोई प्रॉब्लम नहीं था इसमें, ठीक है? तो सी एम फ्रेम की मेथड बहुत काम की है। अभी हम और क्वेश्चंस भी करेंगे, लेकिन अगले लेक्चर में, ठीक है? Thanks for watching.